तो स्वागत थे आप सभी का ग्यापन एकेडमी के इस नए और लेटिस्ट वीडियो में और आज के इस वीडियो में आप लोग को टेंथ क्लास के और हिंदी का चैप्टर नंबर तू पढ़ाने जा रहे हूं जिसका नाम है इदगा यह हिंदी वह वाले स्टुडेंट के लि चैप्टर वन तो इसके पहले वारी वीडियो में आप लोग को पढ़ाई चुकी हूं अब इस वीडियो में हम लोग चैप्टर तू पढ़ेंगे जिसका नाम है इदगा और यह बहुत ही ज्यादा इंप्टेंट चैप्टर है सबसे ज्यादा कोश्टन इसी चैप्टर से यह इंपोर्टन और मज़ेदार हैं इंट्रेस्टिंग के साथ सबसे ज्यादा कोशन इस चैप्टर से चाहे सब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव और और दोनों में कोशन जो है सबसे ज्यादा उठाय जाते हैं अगर आप बात करूं है पूरे बूक के जितने भी सबैसर सबसे ज़्यदा इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट और मजदार भी बहुत कुछ आप लोगो सिखने को मिलेगा इस चैप्टर में ठीक है तो चलिए हम लोग फटफट स्टार्ट करते हैं और चैप्टर को कौन है प्रेम चंद तो आप इदगाह चैप्टर के बोल सकते हैं रचनकार प्रेम चंद या फिर इस तरह से भी बोल सकते हैं कि इदगाह चैप्टर के लेखक कौन है तो प्रेम चंद तो कोश्चन किस तरह से भी घुमा कर पूछे अगर इस तरह से पूछे कि रचनकार कौन तो प्रेम चंद ही होगा इदगा चैप्टर के लेखा कोने तो प्रेम चंद इदगा चैप्टर के रचय तक ओने तो कोशन जिस तरह से भी पूछे आप लोग 100 परसंट सही एंसर लिख कर और टिक करके आईएगा ठीक है तो चलिए जरह हम इस कहानी को और इस पूरे के chapter को समझ लेते हैं देखिया जो chapter के ना बाल मनविज्ञान पर ना दातरी थे यानि कि बच्छों के मानिसिक ओर शारीरिक स्तितीबरि, उसके विकास पर धातरी थे बच्चे का मैंड होता है वो उसके अस्तिति पर करता है प्रस्तिति के हिसाब से जना बच्चे उसी तरह से ढ़ल जाते हैं उसको बच्पन में किसी चीज की कमी है पैसे की कमी है तो उसको जब पैसा मिलेगा ना तो उस पैसे का वह मतलब सोच समझ कर खर्च करेगा कि मैं इस पैसे को ऐसे जगा खर्च करो जिससे उसका हो मुझे उसका कोई नुकसान ना हो मतलब बच्पन का जिस तरह पृस्तिती देखनों को मिलता है ना उसी इसाब से बच्चा क्या हो जता है ढ़ल जाता है वह उस तरह सो बड़े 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 भाई पढ़े लिखे नहीं होते हैं क्यों कि उनको बच्पन से जिम्मेदारी दे गई रहती है देखो पैसे की कमी है तुम कमाओ और पूरे घर को चलाना है तो अक्सर आप लोग देखने को मिलेंगे घर वाले कि बड़े भाई जो है वो पढ़े लिखे नहीं होते ह क्योंकि उसके बड़े भाई की बच्पन अच्छा से नहीं गुजरा रहता है उसके बच्पन की परस्थिती है उसे मजबूर कर देती है पैसे कमाने के लिए क्योंकि उसका बच्पन में पैसे की कमी रहती है तो उसकी परस्थिती क्या कर दी पैसे कमाने के लिए मजबूर कर दी और वह भेच्टा पैसा कमाने में मतलब क्या हो जाता है मस्गूल होता है मस्रूफ हो जाता है ठीक है और पढ़ नहीं पाता तो अक्सर आप लोग दोग देखेंगे कि बड़े भाई जो है आप लोग अक्सर देखने को मिलेगा भी इस तरह की घर में छिट जेटर में अप लोग को यही देखने को मिलेगा कि बचों की बच्पन की प्रेस्तिती उसे मजबूर कर देती है बड़े लोगों की तरह सोचने में सोचने के लिए इस चैप्टर में बहुत सारे किरदार है यह सब करेक्टर है अमीना है महमूद है मौशी participar नूर एक लेकिन जो मेन के रैक्टरह जो की में रोल बारहा है वह हामिद यहां expanding हामिद जो मेंन रुल लिभा रहा है इस कहानी का ठीक है कि में करेक्टर है इस हामिद के बारे में कहानी बताई गई धिया कि हामिद जो है उसका बचपन की परिश्टिती उसको मजबूर कर देती है बड़े लोगों की तरह यानि की बैस की तरह सोचने के लिए सोचने पर मजबूर कर देती है उसकी बच्पन की परस्ते थी ठीक है चलिए मैं आप लोग को शुरू से कहानी बताती हूं देखिए रमजान के तीस रोजे खत्म होने के बाद आप लोग जानते हैं इद आता है और इद की तैयरिया बहुत ही धूम-धा सबसे ज्यादा खुश था वह था हामिद हामिद मत भूलिएगा यह मेन करेक्टर है इसी के बारे में कहानी बताई गई है तो हामिद जो रहता है इसके चार-पांच साल का छोटा सा बच्चा रहता है जिसके माबाप नहीं रहते हैं बाप तो इसके मतलब हैजे की विमारी एक में और और से मर गए रहते हैं पीली पड़ रहते हैं जो हमिड के माप नहीं रहते हैं लेकिन अakah पालन पोचर करती है जो कि हामीद की दाधी रहती है हामीद की दादी अमीना जो है वह हमिद का पालन पोसर करती हैं ठीक है याbesी बड़ी धुम धाम से शुरू हो यहसे हैं सभी लोग बहुत है लहते हैं लेकिन मेना बहुत ज़िदा गरीब रहती है और इसी टेंसन में रहती है कि आज हमारे घर में खाने के लिए कुछ नहीं है लेकिन आज इद है ठीक है और उसके बाद से इस बात का उसे और भी ज्यादा टेंसन रहता है कि हामिद जो है मेला जाने के लिए तयार है लेकिन मेला उसे कौन नो किलोमीटर हो जाता है तो हामित को तीन को स्टप चल पैदल चल के जाना है उसके पैर में चाले पर जाएंगे जूटे भी नहीं है कि मैं उसे दे दूँ ठीक है पता नहीं हो तीन को कैसे मेला देखने जाएगा यहीं सोच सोच कर और भी ज्यादा जो है ना अमीना रोती है तब ही हामिर आ जाता है और कहता है कि तुम टेंसर नहीं लो दादी अम्मा मैं बहुत जल्द वापस मेला से लोट करा जाओंगा और उसके बाद से हामिर जो है वो मेला देखने चला गया सभी बच्चे जो थे उन्हीं के साथ यह अगया पैदर इसको अईसा लग रहा था कि इसके पैर में पंक लग गये हैं बहुत ज़दा खुशता सभी बच्चे खुशे खुशे मेला जा रहे थे और इसमें ये भी शामिल का ये भी जा रहा था रास्ते में मेला पहुच गए और इदगाह में नमाज भी पढ़ाई गई आप लोग जानते हैं ना इद की नमाज पढ़ाई जाती है इदगाह में त तरह यह जो नमाज पढ़ने वाले एक कतार में बैठे थे और एक साथ से इसने में जा रहे थे और उठ रहे थे ठीक है तो ऐसा लग रहा था कि एक कतार में बत्तिया सजी हुई है और एक साथ जो है फिर जल रहा है फिर फिर जल रहा है ठीक है और इदगा में जो है ना इद की नमाज खत्म हुई और सभी लोग एक दूसरे की इद की मुबारक बात देते हुए गले मिले और उसके बाद से इदगा से बाहर निकले और मेला देखना शुरू हो गया सभी लोग एक्साइटेड थे मेला देखने के लिए और उसके बाद से सबसे ज़्यदा एक्साइटे आमित के दोस्त का में नाम लिख दी हूं महमूद मौसीन नूरे महमूद के पास 12 पैसे रहते हैं मौसीन के पास 15 पैसे रहते हैं और नूरे के पास भी बहुत ज़्यदा पैसे रहते हैं यह अमीर घर आने के रहते हैं तो यह लोग क्या करते हैं जाकर जल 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 दी खिलोने तो मीति का ही बना था सिपाही तो महमुद वह सिपाही खरीद लेता है हुआं नदो आफ सभी बहुंत लिए बिल्कुल उसी तरह पेले भीष्टि हुआ करता है ठींक है और जी और भी आप कि पानी बर banks दूब ने कर जाते थे और आस्ते में प्यास लगती थी तो पिया करते थे तो बिस्ती करदा था नूरे जुए वह वकील खरीदा था वकील जो की मिट्टी का बना था ठीक है जो तो मिट्टी का वकील लिया और सबी लोग अपना-पना खरे लिये और यहामित के पास थो वह क्या घृत देखर उसका जी बहुत ज़्लगा उससी तरह मैं भी उटकर लेकिन अगर किस तरव बच्च में किस तरह हैं आप इसा युजा उसका इस इसा यूज करूं अगर मैं खर दू खरुदता हूँ बाकी बच्चो की तरह चैचल को एक जमेन पर ढींट पर या तोHHHH ठीक है तो नहीं यह खरीदने लाइक नहीं है तो हमीद जो है वह उसका मन कर रहा था कि हां मैं खिलाओना कर देऊं लेकिन वह देखिए किस तरह बैस कि बड़े लोगों की तरह सोच रहा है कि अगर वह खिलाओना जो है नीचे गिर जाएगा तो तूट जाएगा या फिर उ ने भी बच्चा खुश रहता है तो वहामिद को दे रहा थे कि लो लो देखो मेरा खरीद लिया तो हमित जैसे हाथ बढ़ाता है तो जो बच्चे इसके दोस्त रहे थे वह पीछे खीच लेते हाथ उसको नहीं देथे मतलब लला चा रहे थे अमीद को तो हमीद भी उसी तर जबी लोग मीठाईया खा रहे थे जितने भी बच्चे थे वह मीठाईया खाना सुरू कर दी है वह कोई गुलाब जामन खर दा कुछ खरदा को उनकित खरीद कर खाने लगए और हामिद के पास भी تीन पैसे थे वह सौचा कि मिठाईया ख़रेद कर कर लjud niez बाकित है हामिद सोच रहा है कि अगर मैं इस तीन पैसे का अगर मैं मिठाई खरिद लेता हूं घुलाब जामुनिया फिर कोई भी मिठाई खरिद लेता हूं बाकी बच्चों की तरह तो मेरी जीव को तो थोड़ा देर के लिए स्वाद मिलेगा उसके बाद से तो स्वाद करम हो जाए खरिद कर खाने लगते हैं और मिठाईय हामिद को भी देद देते कि लो लो तुम भी खालो और तो मेरे कुछ खरिदने के लायक नहीं है कुछ भी तो वो आगे बढ़ गए अगले दुकान की तरफ लेकिन हामिद उस लोहे के दुकान पर रुख गया और वहाँ पर देखा कि चिम्टा का कतार लगा हुआ है बहुत सरा चिम्टा रखा हुआ है तो वो क्या किया वो देखा किया हमिद वो तीन पैसे का वह चिम्टा खरीद लिया दुकानदार तो तिन पैसे में यह मान रहा था किसी तरह बहला पुसला कर हम मिजरों 5 तीन पैसे का चिम्टा खरीद लिया अब समझे नोरी अधिकिन हमिज्यों बना लेकिन यह जो यह आच्छ झां आन inherent तो मुरों क झूटोख जाएगा ठीक है और देखो और हम जो है अपने चिम्ट ऑट ब气 है लागा विशेषदा बताने लगा की इसly इसन टे पर रखो तो बंदूख हो जाएगा हास मिले लो तो फकीर का हुझा प्रखीर 002 करके ठीक है फकीर का चिम्ता हो जाएगा और भी बहुत सारे और बोलने लगा कि यह जो बहुत अच्छा खिलाओना तूट जाएगा तुम लोग का तो है जैसे ही इस चीम्ता से टकराएगा मेरा चीम्ता तुम लोग का खिलाओने को तोड़ देगा त्यक्षिए मतलब वहां पर हामिद अपने चिम्टवे को बहुत अच्छा खिलावना सिध कर दिया और सभी लोग उसकी बातों में आ गए जितने भी बच्चे थे हामिद की बातों में आ गया और वो क्या कर रहे उससे मोटिवेट हो गया और वो कहने लगे कि दो एक बार तुम मुझे अपना खिलावना ले लो ठीक है तो हामिद एक बार अपने दोस्त को चिम्टा दे देता तो उसका दोस्त जो है उसको एक बार खिलावना देदेता फिर इस तरह हेरा फेरी करकर जो हामिद अपने दोस्त के जो है ना खिलावने से मजा भी ले लिया उसके बाद से उसके पास चिम को देखकर बहुत ज़्यदा खुश हुई और उसको गोदी में उठाली और गले लगा ली ठीक है और फिर हामिद बोला आप दादी से की देखो दादी मैं तुम्हारे लिए चिम्टा लेकर आया हूं अब चिम्टे को देखकर ना उसकी दादी अमीना जो है बहुत ज़्यद कि दादी देखेंगे चिम्टे को तो बहुत ज़्यदा खुश होंगी हमिर जो चिम्टे के दुकान से यह सोच कर लिया था कि मैं दादी के दांपाद कर दादी मैं चिम्टा लेकर जाओं और मुझे को दूआएं देंगी और दूसरे और औरतों से भी बतायेंगी जो मेरा सारी दुआय मिलेगी यह सोच कर जो है हामिद उस चिम्टे को लिया रहता है लेकिन जब चिम्टा लाकर वह अपनी दादी को देख देता है तो उसकी दादी बहुत गुस्सा होती है कि कुछ खाया पिया नहीं और चिम्टा लेकर आया गया तो जब अब वह हामिद जो है वह अपरादी बरी नजरों से और मासूम चेहरा बनाकर ऐसा लग रहा था कि वह कोई गलती कर दिया है वह ऐसे चेहरा बनाकर और अपनी दादे से बोला कि देखो दादी मैं देखता था कि जब तुम रोटी बनाते थी ना तो तो तुम रोटी पलटते थी तो तुम्हारा पांक से आसू आ गया कि देखो ये छोटा सा बच्चा कितना बड़ा सोच रखा है कि इसका मेले में जरूर मन किया होगा कि हां मैं यह खिलाओं ना कर दूँँए मिठाई खालू लेकिन अपने मन को इसने रोक लिया यह कैसे कैसे बर्दास्ट कर लिया और मेरे लिए मेले मे गले लगा दिया और उसको धेर सारी दुआए दियी तो यही पर तो आप लोग का यह कहानी खतम होता है अप लो खुद सोचिये वह वह जो बच्च भाक्चा है उसकी परिस्तिती ने उसको मजबूर कर या उस तरह सोचने पर, बड़े लोगों की तरह सोचने के लिए, बड़े लोगों की तरह सोचने पर मजबूर कर दिया उस हामित को, और वो मेला जाने के बाद कोई मिठाई या फिर कुछ खिलोने खरिदने के बजाए, वो अपने दादी के फायदे के बारे में सोचा, वो इस चैनल के माध्यम से इस चैनल के साथ जुड़कर आप बहुत बढ़ियां पढ़ाई कर सके और आप लोग का रिजल्ट दीबेश्ट आ सके ठीक है और उसके बाद से इस वीडियो में मैं जो कुछ भी समझाई आप लोग को समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो ल हाफिस